अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं ज़ीशान अली, आप लोगों का Chemistry टीचर। बेटा कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है खैरियत से होंगे, अच्छी हेल्थ को एंजॉय कर रहे होंगे और अपनी स्टडीज पर भी प्रॉपर कंसंट्रेशन दे रहे होंगे। तो चलते हैं, आज का लेक्चर शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे प्रोटीन्स को। जस्ट लाइक कार्बोहाइड्रेट्स, Protein भी मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं, यानी नेचुरली अकरिंग पॉलीमर्स हैं, और ये एनिमल्स और प्लांट्स दोनों में प्रेजेंट होते हैं। और सेल का 50% ड्राई वेट Protein पर कंपोज होता है। पहले हम डिफाइन करेंगे Protein को। Highly complicated nitrogenous compounds made up of amino acids. Building block Protein का अमीनो एसिड्स होते हैं। My dear students, amino acid bifunctional groups organic compound है। इसमें प्रेजेंट होते हैं दो फंक्शनल ग्रुप्स, एक है कार्बोक्सिल ग्रुप यानी सी डबल ओ एच, इसे हम कहते हैं कार्बोक्सिल ग्रुप, और दूसरा फंक्शनल ग्रुप जो प्रेजेंट होता है अमीनो एसिड में, that is amino group. It's mean ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें प्रेजेंट हैं दो फंक्शनल ग्रुप्स, एक है कार्बोक्सिल ग्रुप और दूसरा है एमाइनो ग्रुप, और थर्ड कंपोनेंट इसमें प्रेजेंट होता है अल्काइल ग्रुप यानी कार्बन चेन, और कार्बन चेन की लेंथ डिफरेंट अमीनो एसिड्स में डिफरेंट होती है। जो एलिमेंट्स प्रेजेंट होते हैं Protein में वो है carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen and sulphur. My dear students, Protein जैसा भी हमने डिस्कस किया कि ये प्रेजेंट होते हैं प्लांट्स में भी और एनिमल्स में भी, और एनिमल का 50% ड्राई वेट Protein पर कंपोज होता है। Hairs, skin, muscle, nail, feathers, ये सब Protein के बने हुए होते हैं। पॉलीमर्स ऑफ अमाइनो एसिड, हम यूं कहेंगे building block of protein amino acid है, यानी अमाइनो एसिड का पॉलीमर Protein होता है। थ्रू पेप्टाइड लिंकेज एक अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल दूसरे अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल से यूनाइट होता है। Peptide linkage, carbonyl group, amino group, इसी की रेपिटेशन होती है जिसके थ्रू एक अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल दूसरे से लिंक होता है, दूसरा अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल तीसरे से लिंक होता है और तीसरा अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल चौथे से लिंक होता है। और इसमें से more than 10,000 amino acid molecule unite होते हैं। तो हम कहेंगे Protein में 10,000 से ज्यादा अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल होते हैं। My dear students, यहां एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट भी आप लोगों ने अपने माइंड में रखना है। Difference between polypeptide and protein. अगर किसी पेप्टाइड में 10,000 से कम अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल हो तो उसे हम बोलेंगे पॉलीपेप्टाइड, और वो पेप्टाइड जिसमें 10,000 से ज्यादा अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल हो उसे हम कहेंगे protein. Upon complete hydrolysis they yield amino acids. यानी अगर हम Protein की कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करें तो अमाइनो एसिड्स प्रोड्यूस होते हैं। और ये हमारे पास एक सेकंड डेफिनेशन है Protein की, यानी Protein वो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं जिनकी अगर कंप्लीट हाइड्रोलिसिस की जाए तो अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस होते हैं। My dear students, hydrolysis means reaction with water.
बीस तरह के एमाइनो एसिड मॉलिक्यूल होते हैं हमारी बॉडी में, जिनमें से टेन इसेंशियल हैं और टेन नॉन इसेंशियल हैं। जो नॉन इसेंशियल हैं टेन, इनको हमारी बॉडी खुद ही प्रिपेयर करती है थ्रू डिफरेंट मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, जबकि जो टेन इसेंशियल हैं ये हम हासिल करते हैं थ्रू our diet. और अगर इसेंशियल अमाइनो एसिड्स की डेफिशिएंसी हो जाए हमारी बॉडी में तो फिर डिफरेंट डिजीजेस काज होती हैं। It's mean healthy growth के लिए, हेल्थी बॉडी के लिए Protein इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट्स, अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि बिल्डिंग ब्लॉक Protein का अमाइनो एसिड है। जब दो अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल यूनाइट होते हैं with the removal of water molecule, तो डेवलप होती है peptide linkage. It's mean through peptide linkage एक अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल दूसरे से यूनाइट होता है, दूसरा मॉलिक्यूल तीसरे से यूनाइट होता है। इस वे से एक लॉन्ग कार्बन चेन डेवलप होती है, एक मैक्रो मॉलिक्यूल बनता है Protein का। अब हम देखेंगे थ्रू ए केमिकल रिएक्शन कि कैसे दो अमाइनो एसिड के मॉलिक्यूल यूनाइट होके पेप्टाइड लिंकेज डेवलप करते हैं। अमाइनो एसिड का एक मॉलिक्यूल जिसमें प्रेजेंट है कार्बोक्सिल ग्रुप और एमाइनो ग्रुप, दूसरा मॉलिक्यूल अमाइनो एसिड का जिसमें प्रेजेंट है carboxyl group and amino group, C double O H carboxyl group, N H two amino group. तो एक्चुअली हाइड्रोक्सिल ग्रुप एक अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल का, जबकि हाइड्रोजन एटम दूसरे अमाइनो एसिड मॉलिक्यूल का, दोनों कंबाइन होके वाटर फॉर्मेशन करते हैं और कार्बोनाइल ग्रुप अटैच हो जाता है एन एच ग्रुप से, और इसमें से डेवलप होती है पेप्टाइड लिंकेज। तो पेप्टाइड लिंकेज के थ्रू ही दो अमाइनो एसिड के मॉलिक्यूल आपस में यूनाइट होते हैं और इस रिएक्शन को हम कंडेंसेशन भी कहते हैं। My dear students, condensation means जब दो मॉलिक्यूल यूनाइट हो with the removal of water molecule.
अब हम डिस्कस करेंगे सोर्सेज ऑफ Protein. तो पहले बात करते हैं एनिमल्स Protein की। एनिमल्स हमारे पास मेजर सोर्स हैं Protein का। Meat, beef, mutton, chicken, fish, eggs, ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं जो हमें Protein प्रोवाइड करते हैं फ्रॉम द एनिमल सोर्स। और सेल के प्रोटोप्लाज्म की डेवलपमेंट में ये Protein यूज होती है। प्लांट्स, हम जानते हैं प्लांट्स भी मेजर सोर्स हैं Protein के, जैसे बीन्स हैं, पल्सेस हैं जो हम एज फूड यूज करते हैं। Enzymes, my dear students, enzymes भी बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स हैं। ये बायोलॉजिकल कैटलिस्ट हैं जिनकी नेचर Protein होती है। लिविंग सिस्टम्स के अंदर, लिविंग सेल्स के अंदर जो केमिकल रिएक्शन हो रहे हैं उनको स्पीड अप करते हैं एंजाइम्स, और इनकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफिशिएंसी होती है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्पेसिफिक होते हैं अपने एक्शन में। मीन टू से कि हर बायोलॉजिकल प्रोसेस का, हर बायोलॉजिकल रिएक्शन का एक स्पेसिफिक कैटलिस्ट होता है, और एक enzyme generally ten raise to power twenty increase कर देता है केमिकल रिएक्शन को एक लिविंग सेल के अंदर। और बहुत सारे एंजाइम्स एज ड्रग्स भी यूज होते हैं for the treatment of blood cancer in children, for the controlling of bleeding. Hides are protein. My dear students, hide हम कहते हैं skin of big animals. Through tanning जब हम हाइड को कन्वर्ट करते हैं लेदर में, तो लेदर की बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं। इससे शूज बनते हैं, जैकेट्स बनती हैं और बहुत सारे स्पोर्ट्स आइटम्स बनते हैं। बोन्स को जब स्ट्रांगली हीट किया जाए तो जेलेटिन प्रोड्यूस होता है, और ये जेलेटिन फिर यूज होता है for the making of many bakery items.
दो इंपॉर्टेंट यूजेस हैं जो हम डिस्कस करेंगे प्रोटीन्स के। स्ट्रक्चरल, जैसा कि लेक्चर के स्टार्ट में हमने डिस्कस किया था कि बॉडी का 50% वेट कंपोज होता है Protein पे, यानी हमारी बॉडी 50% Protein की बनी हुई है। और इंपॉर्टेंट बात, कहा जाता है कि सर के बालों से लेकर पाँव के नाखून तक हम Protein के बने हुए हैं, लेकिन एक्चुअल फैक्ट ये है कि 50% हमारी बॉडी बनी हुई है Protein की, यानी जो ड्राई सेल है वो 50% कंपोज होता है Protein पे। स्ट्रक्चरल की बात की अभी हमने, अब बात करते हैं फंक्शनल Protein की। Functional protein means enzymes. Enzymes biological catalyst हैं, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया, और ये लिविंग सेल के अंदर 10 रेज टू पावर 20 इंक्रीज कर देते हैं रिएक्शन रेट को। ये स्पेसिफिक होते हैं, इनकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्पेसिफिसिटी होती है, यानी हर बायोलॉजिकल रिएक्शन का एक स्पेसिफिक कैटलिस्ट होता है, और एंजाइम्स भी Protein है। My dear students, आज के इस लेक्चर में हम लोगों ने इन डिटेल डिस्कस किया Protein को। ह्यूमन डाइट के तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड फैट्स। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे लिपिड्स को। आप लोगों ने लेक्चर को रिवाइज करते रहना है ताकि चैप्टर कंटेंट्स पर आपके concepts with the passage of time बेहतर से बेहतर होते जाएं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों से दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।